तो भाई koffee with Karan season eight का फाइनल एपिसोड सामने आ चुका है। मतलब कहां से शुरू हुआ था, क्या क्या भसड़ नहीं यहां पर हमने देखी है रणवीर दीपिका के साथ, और भी पता नहीं कितने सारे एपिसोड, और फाइनली जो लास्ट एपिसोड आया है उसमें orry को यहां पर बुलाया गया। तो कौन है orry, उसका गैंग प्लान क्या है, क्या उसकी स्ट्रैटेजी, अगर आपको जानना हो तो एपिसोड डेफिनेटली देखो। लेकिन यहां पर भी मैं उसके बारे में बात करूंगा और मैं क्या समझा हूं अभी तक orry के बारे में ये भी आपसे शेयर करूंगा। साथ ही second half of the episode जो है उसके अंदर बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को बुलाया गया था जिसको जूरी का नाम दिया गया, और इस जूरी में tanmaybhat जैसे लोग थे जिन्होंने करण जौहर के पूरे इस सीजन को रोस्ट भी करने का काम किया। तो सबसे पहले बिना किसी देरी के orry के बारे में बात करना चाहूंगा कि पूरा इंटरनेट इसके अराउंड है इस टाइम कि Who is Orry, orry करता क्या है for living. In fact Karan Johar ने खुद 10 बार इस बात को रिपीट करा हुआ है सीजन 8 के अंदर ही कि who is Orry, what he does for living, फलाना ढिमकाना। तो इस पूरे एपिसोड में orry के बारे में काफी इंफॉर्मेशन मिली। orry ने सबसे पहले तो यहां पर अपने आप को इंट्रोड्यूस तो किया ही, लेकिन साथ में उन्होंने अपना बताया कि उनके ऑफिस में एक रेलेवेंस रूम है, मतलब ऑफिस के अंदर एक रूम है जहां पर वो स्ट्रैटेजीज वगैरह बनाते हैं, उसको रेलेवेंस रूम बोला जाता है। उसके अलावा उन्होंने बताया कि orry एक कैरेक्टर है, मतलब वो अपने आप को एज ए कैरेक्टर देखते हैं और वो एक इस टाइम पर उनकी मूवी चल रही है, इस टाइम पर उनका कैरेक्टर अपने पीक पर है और उसके बाद एक डाउनफॉल भी आएगा उनके कैरेक्टर का। और उनका जो रेलेवेंस रूम है जहां पर उनका क्रू बैठ के पूरी स्ट्रैटेजी बनाता है, orry the product की स्ट्रैटेजी, उन्होंने इस टाइम पर orry के डिमाइस के ऊपर काम करना शुरू कर दिया, मतलब इस कैरेक्टर के डाउनफॉल के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है और फिर से इस कैरेक्टर का कमबैक भी यहां पर होने वाला है। साथ में उन्होंने बताया कि एक ही orry नहीं है बल्कि दो तीन और भी orry इस टाइम पर मार्केट में घूम रहे हैं। भाई इसको सुनकर के दिमाग मेरा पूरी तरीके से हिल गया। आप ये इंटरव्यू जब देखोगे orry का तो आपको डेफिनेटली ऐसा लगेगा कि ये आदमी क्या काट रहा है, लेकिन एक्चुअली में ये बातें मुझे लगता है कहीं ना कहीं किसी लेवल पे सच है और ये उसकी स्ट्रैटेजी का बहुत बड़ा हिस्सा है। जो इसको डिकोड कर पाएंगे इंटरव्यू देख के वो कर लेंगे और जो नहीं कर पाएंगे वो उसके ऊपर डेफिनेटली मीम्स बनाते ही रह जाएंगे। इसके अलावा orry ने यह भी बताया कि उनके जो क्रू के लोग हैं उनको वो मीनियंस कहता है, अपने मीनियंस। वो कहता है कि मेरे जो मीनियंस हैं वो मेरी तरह सोचते हैं, मेरी तरह ड्रेस करते हैं, मेरी तरह बात करते हैं, मेरी तरह चलते फिरते हैं, what ever it is, वो orry के ही रेप्लिका सॉर्ट ऑफ हैं और उनको वो अपने क्रू मेंबर्स को अपना मीनियंस यहां पर बोलता है। इसके अलावा orry ने यह भी बताया कि मीमर्स के लिए उसने बोला कि मैं मीमर्स को thank you बोलता हूं और जहां पर लोग मेरे ऊपर मीम बनाते हैं मैं अपनी हरकतें करके अपने कामों से पैसे कमाने का काम करता हूं। People make memes, I make money, ये बात भी orry ने बोली और ये काफी अच्छा लाइन था। अब मेरे हिसाब से यहां पर बहुत सारे बातें आप निकाल सकते हो और orry की इसके ऊपर भी बहुत सारे मजाक उड़ेंगे, डेफिनेटली इसके ऊपर मीम्स बनेंगे, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी Orry एक परफेक्ट प्रोडक्ट है परफेक्ट मार्केटिंग कैंपेन का। मतलब जैसे कि एक मार्केटिंग इमेज से कोई बनता है, कोई बंदा, कोई प्रोडक्ट बनता है, वैसे ही orry को भी बनाया जा रहा है एक मार्केटिंग इमेज के द्वारा, और वो बहुत परफेक्शन से किया जा रहा है। orry कह रहा है कि मैं बहुत रियल हूं, मैं बहुत ये है, मैं बहुत वो है, बट एक्चुअली जो वो बातें बोल रहा है वो इतनी वेल स्क्रिप्टेड है कि वो कहीं ना कहीं रियल लग रही है, लेकिन है वो एक्चुअली स्क्रिप्टेड ही। मतलब orry the campaign जो है इस कैरेक्टर का पूरा का पूरा, वो इतना वेल डिफाइंड है, इतना वेल स्ट्रक्चर्ड है कि उसमें कमियां निकालनी बहुत ज्यादा मुश्किल है। इनफैक्ट ये जो कॉफी विद करण पे orry का इंटरव्यू हुआ है, ये कोई orry की ब्रांड बिल्डिंग के लिए या फिर orry की मार्केटिंग के लिए नहीं हुआ। orry इतना बड़ा इस टाइम पर ब्रांड बन चुका है इस बॉलीवुड वर्ल्ड में, या फिर ये जो कूल वॉनबी लोग हैं उनके बीच में, कि इस टाइम पर कॉफी विद करण को गुड नोट पे एंड करने के लिए, अपने आप को और ज्यादा मार्केटिंग बूस्ट देने के लिए orry को बुलाना पड़ा, उसको यूज करना पड़ गया। इसी के साथ कॉफी विद करण की भी जो मार्केटिंग थी वो भी काफी ज्यादा जबरदस्त थी, क्योंकि यार देखो मतलब शुरुआत हुई थी जो रणवीर दीपिका वाला एपिसोड है उससे, और मेजर कंट्रोवर्सी यहां पर देखने को मिली थी, क्योंकि पिछला जो सीजन था सीजन 7 कॉफी विद करण का, वो काफी ज्यादा ठंडा था। इनफैक्ट कॉफी विद करण में कई बार इस सीजन में करण ने ही खुद बोला है कि पिछले सीजन में बहुत ज्यादा फिल्टर्स लोगों ने लगाए थे, बहुत ज्यादा पीआर नाइटमेयर्स लोगों को थे, इसलिए बहुत ज्यादा लोग सच नहीं बोल रहे थे, बहुत ज्यादा लोग मसाला यहां पर नहीं दे रहे थे। इस सीजन में हमने अपनी स्ट्रैटेजी को चेंज करा है, ये बात खुद करण ने मानी है। तो भाई करण चीचा की यहां पर स्ट्रैटेजी तो बहुत अच्छी थी, लेकिन फिर भी करण चीचा को लग रहा था यहां पर कुछ कमी है, और वो कमी जो है orry से पूरी करी गई। orry का मेंशन पहले तो कई बार किया गया शो के अंदर, दूसरी तरफ orry की ब्रांड काफी ज्यादा बड़ा बनी चुका था, और सीजन का जो एंड है वो orry के साथ ही किया गया। और ये डेफिनेटली इसलिए किया गया जिससे कि कॉफी विद करण को आगे आने वाले टाइम्स में भी रेलेवेंट रखा जा सके, क्योंकि भैया ये करण चीचा जो हैं ये तो बड़े हो चुके हैं। मतलब चलो फिल्मों तक तो ठीक है, लेकिन कियारा आडवाणी के एपिसोड में ये बात सामने आ गई थी कि कियारा आडवाणी के पेरेंट्स जितनी उम्र है करण जौहर की, तो करण जौहर कितना बड़ा बुढ़न होगा, ये बात यहां से क्लियर हो जाती है। और इसलिए करण जौहर ने अपना रेलेवेंस बना के रखने के लिए, शो का रेलेवेंस बना के रखने के लिए orry को ही चुना अपने फाइनल एपिसोड के लिए। अब जैसा मैंने बताया कि orry डेफिनेटली एक कैरेक्टर है, लेकिन ये एक परफेक्ट मार्केटिंग कैंपेन का परफेक्ट प्रोडक्ट है, मतलब कहीं पर भी कोई गलती नहीं है। इसलिए आने वाले टाइम में orry का हाइप और ज्यादा बढ़ने वाला है। और इनफैक्ट यहां पर जैसे हमने देखा कि बिग बॉस में orry दिखाई दिया या फिर कॉफी विद करण में दिखाई दिया है, आने वाले टाइम में orry को और ज्यादा बड़े प्लेटफॉर्म्स मिल सकते हैं। इनफैक्ट नेटफ्लिक्स के ऊपर अगर कोई डॉक्यूमेंट्री बन जाए ना orry के ऊपर, तो बहुत ज्यादा सरप्राइज मत होना। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहता हूं और बात करना चाहता हूं कॉफी विद करण के फाइनल एपिसोड के सेकंड हाफ के बारे में, जहां पर इन्फ्लुएंसर्स को बुलाया गया एज अ जूरी। अब भाई जूरी क्यों थी ये बात भी थोड़ी बात पता चलती है, क्योंकि जितने भी एपिसोड्स थे इस सीजन में उनको यहां पर रेटिंग्स देने का काम किया गया, कौन सा बेस्ट है कौन सा नहीं ये डिसाइड करने का काम किया गया। कौन कौन थे जूरी में? सबसे पहले tanmaybhat जो कि मेरे काफी ज्यादा फेवरेट क्रिएटर हैं, उसके अलावा दानिश सैद थे यहाँ पे, कुशा कापिला और इन सब के साथ यहाँ पर सुमुखी नजर आए जो कि बबल गम वाले अटायर में। अब इस जूरी ने ये तो डिसाइड किया कि कौन सा वाला रैपिड फायर राउंड अच्छा था, कौन सा वाला एपिसोड अच्छा था, लेकिन उससे भी ज्यादा यहाँ पर वाट लगाई गई करण जौहर की और काफी सारी चीजों को लेकर करण जौहर को रोस्ट किया गया। लेकिन भाई इसके बीच में भी चमचागिरी नहीं छूटनी चाहिए। कुशा कापिला ने यहां पर भी एक मौका ढूंढ लिया करण जौहर की चमचागिरी करने का, क्योंकि ऑब्वियसली भैया कुशा कापिला फिल्मों में आ चुकी है इस टाइम पर और उनको और भी प्रोजेक्ट्स चाहिए। तो उन्होंने यहां पर बताया कि भाई करण जौहर को जब मैं अपने लाइफ में बहुत लो पॉइंट पे थी, मेंटली बहुत चीजों से गो थ्रू कर रही थी, तो मैंने करण जौहर को यहां पर मैसेज करके डाला और करण जौहर का पांच मिनट के अंदर ही रिप्लाई आ गया। उसके लिए मैं करण जौहर को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करना चाहती हूँ। मतलब फालतू में चमचागिरी घुसेड़ी गई थी इसके अंदर भी। इसके अलावा करण जौहर ने जो हर एपिसोड के अंदर अपना घुसेड़ा यहां पर कि मैं भी सिंगल हूं, अपना रोना जो हर चीज में गाने बैठ जाते थे करण चीचा, उस चीज को लेकर भी काफी रोस्ट किया गया इस जूरी के द्वारा। और भाई काफी तगड़ी बात पता चली है, तन्मय भाई का लेटेस्ट क्रश जो है अपडेट कर देना चाहिए उसको। जाह्नवी कपूर के ऊपर तन्मय भाई का क्रश है इस टाइम पर, आपको ये पूरा एपिसोड देखकर पता चलेगा। बेस्ट एपिसोड की अगर बात करी जाए तो रणवीर दीपिका वाले एपिसोड को बेस्ट एपिसोड बनाया गया एंड मेरे हिसाब से एक्चुअली में वो बेस्ट एपिसोड था, क्योंकि भाई उसकी वजह से तो koffee with Karan season eight चला है। इनफैक्ट अगर उससे भी ज्यादा अच्छे एपिसोड की बात करी जाए तो मेरे हिसाब से लास्ट वाला एपिसोड अच्छा था, क्योंकि एक तो इससे कॉफी विद करण खत्म हो गया, दूसरा इसके अंदर हमारे को orry के बारे में और डिटेल्स पता चली, क्योंकि भाई इस टाइम पर पूरा इंटरनेट orry के बारे में सर्च कर रहा है, करण चीचा के बारे में यहां पर किसी को नहीं पड़ी है। अब अगर आपने ये एपिसोड नहीं देखा है तो जाकर डेफिनेटली देखो, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप लोग भी समझो कि आखिरकार orry चीज क्या है, मतलब यहां चल क्या रहा है और आपका क्या कंक्लूजन है orry के बारे में, मुझे ये भी बताओ। और अगर आपने एपिसोड देख लिया तो orry के बारे में आपके दिमाग में क्या पिक्चर बनी, क्या आपको समझ में आता है orry के बारे में, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में। कॉफी विद करण का सीजन एंड हुआ है, हमारा सीजन एंड नहीं हुआ, हमारा सीजन चले ही जा रहा है।